अगर आप इस्तमाल करते हो Android Mobile तो आपने Android Mobile के Memory Card या फिर कहें SD Card में एक Folder को जरूर देखा होगा जिसका नाम है Lost.Directory यानि दिर तो आप सबाल उड़ता है कि आखिर में ये Folder क्या है इसका basically क्या यूज है और अगर हम इस Folder को अपने Mobile से यानि Memory Card से डिलेट करते हैं तो ऐस इसे में क्या होगा तो आज किस वीडियो में मैं आपको इसी के वारे में डीटेर्स में बताने वाला हूं तो अगर आपको जानना है कि Lost.Directory folder क्या है इसका क्या काम है तो इसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा Hello guys मैं Manoj Saru आपका स्वागत करता हू टेकनोलजी के चैनल में इससे पहले मैं आपको बतातो अगर आपने भी तक होगा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखते चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस घंटी पर दबा देना तकि मैं जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करूं कंप्यूटर मोबाइल और इंटेनेट से रिलिटेट तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके तो अगर आम बात करें लॉस्ट डॉर्ट डिरेक्टरी की तो यह एक तरह का फोल्डर है या फिर कहें सिस्टम फोल्डर है जो आपको लगबग सभी एंडॉड मोबाइल के SD Card या फिर कहें Memory Card के अंदर देखने को मिल जाएगा तो अगर आप अपने मॉबाइल कि अगर आपके पास एंडुर्ट मोबाइल है और आप अपने Android मोबाइल के फाइल मेनेजर में जाएंगे और वहांपर SD Card यानि Memory Card को सेलेक्ट करेंगे तो वहांपर आपको Lost.Rectory का तो अगर आप इस folder को open करते हैं तो वहाँ पर हो सकता है कि आपको आपको किसी भी तरह का फाइल ना मिले या फिर यह भी हो सकता है कि वहाँ पर आपको कुछ फाइल देखने को मिल जाए अब सवाल उड़ता है कि आखिर में इस folder का mobile के अंदर क्या यूज है तो चलिए इसे एक example के थुरू समझते हैं अगर आप अपने android मोबाइल में internet से कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं या फिर मोबाइल में कोई फाइल ले रहे हैं किसी से मोबाइल के थुरू तो ऐसे में अगर आपका mobile बैटरी लो से स्विच आफ हो जाता है या बंद हो जाता है तो आपका जो डेटा प्रोसेस है कॉपी का या फिर डाउनलोडिंग का वही पर रुख जाता है इसके अलावा अगर मालीजिए अगर आप अपने SD card में कोई फाइल ले रहा है किसी computer system से और आप डिरेक्टली उस प्रोसेस जो फाइल कॉपी हो रहा है उसी वक्त अपने मोबाइल से memory card को निकाल देता है तो जो डेटा प्रोसेस है वही पर रुख जाता है तो ऐसे मैं android operating system उन सभी फाइल का एक कॉपी फाइल lost.tractory folder के अंदर रख देता है जिसके बाद आप दोबारा से retry करके उन फाइल को कॉपी कर सकते हैं या फिर डाउलोड कर सकते हैं या फिर अगर phone switch off हो जाता है तो आप दोबारा से reboot करके phone को किसी recovery software की मदद से उन फाइल को आसानी से रिकवर कर सकते हैं तो lost.directory folder के अंदर कुछ इस तरह की फाइल का कॉपी स्टोर हो सकता है जैसे कि फाइल का जो भी copy है वो lost.directory folder के अंदर सेव हो जाता है इसके अलावा अगर आप अपना memory card remove कर देते हो फाइल कॉपी करते हैं तो इस तरह के जो फाइल का कॉपी है वो भी lost.directory file के अंदर कॉपी हो सकता है अब सवाल उड़ता है कि क्या हम इस folder को डिलेट कर सकते हैं और क्या इससे हमारे phone को को नुकसान है अगर हम इस folder को डिलेट करते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है आप बेज जिचक इस folder को डिलेट कर सकते हैं अगर आप इस folder को डिलेट कर भी देते हैं तो उसके बाद जब भी आप अपने phone को restart करेंगे या फिर कहें phone को switch off करके on करेंगे तो उसके बाद आपके mobile के notification पे जब भी आप इस folder को डिलेट करोगे और phone को restart करोगे तो दुबारा से आपको यह जो फोल्डर है वह आपको अपने memory card यानी SD card के अंदर देखने को मिल जाता है तो basically यही फंडा है lost.directory का I hope दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर में यह lost.directory folder क्या है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना और नीचे comment में बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और अगर आपको इसी तरह की वीडियो पसंदे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और बेल आइकन पर ज़रूर दबारा ताकि मैं जब भी कोई नयए वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी जानकरी आपको सबसे पहले मिल सके तो मिलता हूँ मैं आपको एक और नयए वीडियो के साथ तक तक के लिए गुडबाई